Hey guys, welcome to my YouTube channel studywithdevbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे उत्तराखंड के मंदिरों की प्रमुख शैली। देखिए, शैली से जो है आपको Uksssc में या Ukpcs में एक ना एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलता है और ये शैली वाला जो क्वेश्चन है अधिकतर लोगों का गाइस गलत होता है। क्वेश्चन आपसे किस तरह से करता है यहाँ से कि केदारनाथ मंदिर किस शैली में बना है, मुगल शैली, छत्र पैगोड़ा शैली, द्रविड़ शैली या कत्यूरी शैली। तो अधिकतर लोगों का जो है ये गलत हो जाता है। तो आज के बाद इस टॉपिक से अगर कोई क्वेश्चन आता है, ठीक है, उत्तराखंड के मंदिरों की प्रमुख शैली से, तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ये मेरी हंड्रेड परसेंट गारंटी है गाइज। गाइज, अगर आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल studywithdevbhoomi को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे तीन सीरीज़ चलाई जा रही हैं, सुबह सात बजे हिंदी, दोपहर एक बजे जीके और रात आठ बजे उत्तराखंड gk की वीडियो आपको प्रोवाइड कराई जा रही है। मतलब तीन सीरीज़ चल रही हैं Uksssc के आने वाले अपकमिंग एग्जाम के लिए। तो गाइज़, अगर आप इन तीनों से, सीरीज़ से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज़ देखिए, इसमें हमने तीन ही तीन ही टॉपिक लिए हैं, मंदिर, जिला और शैली। ठीक है, इसमें तीन ही चीज़ डिस्कस करेंगे बस हम, मंदिर किस ज़िले में है और किस शैली में निर्मित है। बीच बीच में मैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे वो भी आपको साथ में इसके बताता चलूँगा। तो देखिए, सबसे पहले महत्वपूर्ण क्वेश्चन आता है कि केदारनाथ मंदिर, ठीक है, ये कहाँ पे है? तो ये रुद्रप्रयाग में है। किस शैली में निर्मित है? तो देखिए, शैली काफ़ी महत्वपूर्ण होती है, तो ये कत्यूरी शैली में निर्मित है। किस शैली में निर्मित है? ये कत्यूरी शैली में निर्मित है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दूसरा क्वेश्चन आता है कि बद्रीनाथ मंदिर जो है ये किस शैली में निर्मित है? तो देखिए, बद्रीनाथ मंदिर जो है ये चमोली में है और आपने अगर एग्ज़ाम दिया होगा 2018 में, ठीक है, 2018 में कनिष्ठ सहायक वाला एग्ज़ाम दिया होगा, 2018 में कि एक एग्ज़ाम हुआ था कंप्यूटर असिस्टेंट वाला, तो उसमें एक क्वेश्चन था कि श्री बद्रीनाथ मंदिर का निर्माण हुआ है किस शैली में। तो उसमें देखिए ऑप्शन में उन्होंने पवार शैली दे रखा था, मुगल शैली दे रखा था और उत्तराखंड शैली दे रखा था। ठीक है, तो जो Uksssc ने माना था इनमें से कोई नहीं, ठीक है, ऑप्शन था इनमें से कोई नहीं। तो अगर Uksssc के हिसाब से चलें तो ये मुगल शैली नहीं होगा, ठीक है, लेकिन <clears throat> सॉरी गाइस, अगर हम बुक की बात लें, जैसे वन लाइनर वाली बुक है तो उसमें मुगल शैली दे रखा है, आप नेट पर सर्च करोगे तो मुगल शैली दे रखा है, लेकिन Uksssc ने जो है मुगल शैली नहीं माना है। ठीक है, उसने ऑप्शन माना था इनमें से कोई नहीं। अगर बाई चांस आगे भी आता कि बद्रीनाथ मंदिर की शैली अगर ऑप्शन में इनमें से कोई नहीं है तो आपको वही टिक करेगा। Uksssc, ठीक है, क्या मानता है? पहाड़ी शैली। ठीक है, इसकी क्या मानता है? पहाड़ी शैली मानता है। तो ये पॉइंट आप जरा यहाँ से नोट कर लेंगे गाइस। ठीक है, दूसरा है गंगोत्री मंदिर, तो देखिए गंगोत्री मंदिर जो है ये उत्तरकाशी में है और ये किस शैली में निर्मित है? तो छत्र पैगोड़ा शैली में निर्मित है। दूसरा अगला आता है जागेश्वर धाम। जागेश्वर धाम देखिए अल्मोड़ा में स्थित है और ये किस शैली में निर्मित है? तो केदारनाथ शैली में निर्मित है। पुष्टि देवी मंदिर की बात करें तो ये जागेश्वर धाम में ही है, ठीक है, और अल्मोड़ा में स्थित है। ये वल्लभी शैली में, ठीक है, निर्मित है, वल्लभी शैली में। कटारमल सूर्य मंदिर जो काफ़ी पूछा जाता है, ये अल्मोड़ा में है और ये उत्तराखंड शैली में निर्मित है। किस शैली में है? उत्तराखंड शैली में निर्मित है। एक आता है मंजियाली का सूर्य मंदिर, ठीक है, ये उत्तरकाशी में है मंजियाली का सूर्य मंदिर और ये पुष्पक शैली में निर्मित है। किस शैली में निर्मित है? पुष्पक शैली में निर्मित है। पलेठी का सूर्य मंदिर Uksssc ने दो बार इसको पूछ भी रखा है। ये देवप्रयाग टिहरी में है, ठीक है, देवप्रयाग टिहरी में है। ये फंसड़ा शैली में है, अजीब सी शैली है गाइस, ये फंसड़ा शैली में ये बना हुआ है। बालेश्वर मंदिर की बात करें तो ये चंपावत में है और इस ये इसकी शैली क्या है? शिखर शैली, ठीक है, शिखर शैली में जो है निर्मित है। Tungnath, very very most important, Tungnath Rudraprayag में है और ये कत्यूरी शैली में निर्मित है। किस शैली में निर्मित है? कत्यूरी शैली में। अगला आता है मदमहेश्वर नाथ, ठीक है, मदमहेश्वर नाथ की बात करें तो देखिए मदमहेश्वर नाथ ये भी रुद्रप्रयाग में है, ये पांडव शैली में निर्मित है। किस शैली में निर्मित है गाइस? ये पांडव शैली में निर्मित है। उसके बाद बात करें विश्वनाथ मंदिर, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो देखिए विश्वनाथ मंदिर जो है ये उत्तरकाशी में है। कहाँ पर है विश्वनाथ मंदिर? विश्वनाथ मंदिर है उत्तरकाशी में और ये किस शैली में निर्मित है? कत्यूरी शैली में। लाखा मंडल का शिव मंदिर जो है, ठीक है, क्वेश्चन आएगा कि लाखा मंडल का जो शिव मंदिर है देहरादून वाला, ठीक है, लाखा मंडल देहरादून में ही है, वो किस शैली में है? तो वो भी उत्तराखंड शैली में है गाइस, ठीक है। अगला है हनोल मंदिर, ठीक है, हनोल मंदिर ये भी देहरादून में है और ये नागर वे हुण दोनों शैलियों में निर्मित है। अगर क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि हनोल मंदिर किस शैली में निर्मित है, तो ए भी करके देगा वो या ए भी दोनों, तो नागर वे हुण दोनों में से एक शैली देगा या दोनों भी दे सकता है, ठीक है, तो याद रखेंगे नागर वे हुण शैली में निर्मित है। बैजनाथ मंदिर समूह की बात करें तो ये बागेश्वर में है और ये जो मंदिर समूह बना हुआ है बल्लभी प्रसाद, ठीक है, प्रसाद प्रसाद ये प्रसाद है गाइस, थोड़ा बोलने में कन्फ्यूजन हो रहा है इसका, बल्लभी प्रसाद शैली में ये निर्मित है। उसके बाद बात करें द्वाराहाट मंदिर समूह, ये भी अल्मोड़ा में है और ये भी इसी शैली में निर्मित है, ठीक है। बैजनाथ मंदिर समूह और द्वारनाथ द्वाराहाट मंदिर समूह ये दोनों, ठीक है, एक ही शैली में निर्मित है। उसके बाद आता है मकर वाहिनी गंगा मंदिर, जो कहाँ पर है? हरिद्वार में, ये दक्षिण शैली में निर्मित है, ठीक है। Very very most important question है ये कि मकर वाहिनी गंगा मंदिर किस शैली में निर्मित है? दक्षिण शैली में निर्मित है।
उसके बाद आता है नरसिंह मंदिर, ठीक है। नरसिंह मंदिर कहाँ पर है? ये जोशीमठ चमोली में है और ये भी कत्यूरी शैली में निर्मित है। योग ध्यान बद्री की बात करें तो ये भी चमोली में है और ये किस शैली में निर्मित है? शिखर शैली में, ठीक है गाइज। इन इनको आप जो है ना एक कॉपी में नोट कर लेना, क्योंकि ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्योंकि यहाँ से आपको क्वेश्चन Uksssc में और Ukpsssc में देखने को मिलता है। तो इनको एक जगह आप इसी तरह से सीरीज वाइज इनको लिख के रख लेना या नोट कर लेना। उसके बाद आता है केशव राय मठ। ये पूछा भी जाता है कि केशव राय मठ उत्तराखंड के किस ज़िले में स्थित है, तो ये पौड़ी में स्थित है और ये कत्यूरी शैली में निर्मित हुआ हुआ है, ठीक है। उसके बाद आता है बद्री विशाल मंदिर, ये चमोली में है और इसकी शैली जो है शंकुधारी शैली है। कैसी शैली है इसकी? शंकुधारी शैली है। रघुनाथ मंदिर, रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग टिहरी में है और ये द्रविड़ शैली में निर्मित है। उसके बाद आता है, काफ़ी पूछा जाता है कि चैती मेला कहाँ लगता है या चैती, ठीक है, चैती मंदिर कहाँ पे है, तो ये दो, दोनों क्वेश्चन Uksssc ने कई बार पूछ रखा है चैती मंदिर वाला। तो चैती मंदिर जो है और इसको बाल सुंदरी या वाला सुंदरी के नाम से भी जानते हैं या उज्जैनी देवी के नाम से भी जानते हैं। तो ये काशीपुर उधम सिंह नगर में और ये मुगल शैली में निर्मित है। किस शैली में निर्मित है ये? मुगल शैली में। नंदा देवी मंदिर की बात करें तो ये अल्मोड़ा में है और इसकी जो शैली है देखिए कुमाऊनी शिल्प विधा शैली है। कौन सी शैली है इसकी? कुमाऊनी शिल्प विधा शैली। तो गाइस देखिए 24 प्रमुख मंदिर उत्तराखंड के और इसमें से अधिकतर जो है बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री, यमुनोत्री, इन चारों की शैली काफ़ी पूछी गई है, ठीक है। लेकिन 24 हैं, आप 24 याद की याद कर सकते हैं, 24 ज़्यादा होते नहीं हैं, तो आप 24 के 24 याद कर लीजिए गाइस। तो यहाँ से आपका एक भी क्वेश्चन जो है गलत नहीं होगा, ठीक है, एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा। बस बद्रीनाथ वाला आपने याद रखना ये कि Uksssc ने 2018 में कंप्यूटर जो कनिष्ठ सहायक वाला एग्जाम था उसमें क्वेश्चन करा था कि बद्रीनाथ मंदिर जो है किस शैली में निर्मित है, तो उसमें उसने तीन ऑप्शन पूछे थे, ठीक है। उसमें देखिए पवार शैली था, ठीक है, पवार शैली था उसमें, ठीक है। दूसरा था मुगल शैली, मुगल शैली था, और तीसरा था उत्तराखंड शैली, और उसमें था नन ऑफ द, ठीक है, अबव। तो उसने नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं वाला ऑप्शन चुना था, ठीक है। और, और वैसे बात करें तो इसने पहाड़ी, ठीक है, पहाड़ी शैली को माना कि पहाड़ी शैली में ये निर्मित है, ठीक है। तो आपने इनमें से कोई नहीं चुनना है। वैसे बुकों में आप अगर आप नेट पे देखोगे तो आपको मुगल शैली ही मिलेगा, ठीक है, आपको मुगल शैली ही मिलेगा। तो गाइज़ ये 24 प्रमुख मंदिर थे उत्तराखंड के जिनकी शैली काफ़ी पूछी जाती हैं, तो इनको आप एक कॉपी में नोट कर लेना, ठीक है, और इनको अच्छी तरह से याद कर लेना क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.